दूर तक पहला नीला आस्मान, हरे बरे मैदानों में खेलते बच्चे, पहली बारिश का रोमेंस, समंदर का शूर, हर जगा पानी ही पानी और खुली अवा में सांस लेने के लिए अक्षिजन. कई साल पहले, हमारी दुनिया, याने अर्थ, कुछ ऐसे हुआ करती थी. मैंने ये सब कभी नहीं देखा, ये किस से मेरी माने मुझे सुनाए थे, और शायद उनको, उनकी माने. मेरा नाव रैंडम है, रैंडम शुक्ला. लोग कहते हैं कि मैं दिल से नहीं दिमाग से सोचता हूँ. But there's a reason for that. मैं जब साथ दिन का था, मेरा हार्ट कोलाप्स कर गया था. But don't feel sorry for me, उस साल पैदा होने वाले 43% बच्चों का हार्ट कोलाप्स कर गया था. और पिछले 30 सालों से मैं आर्टिफिशल हार्ट पे सवाइफ कर रहा हूँ. Actually, pollution करके हमने इस प्लैनेट पे इतना कार्बेन फैला दिया है, कि अब खुली हवा में सांस लेना impossible है. अब घरों के भार सबको मास्क पेनने पड़ते हैं. और घरों में, offices में, oxygen भी, electricity के तरह सप्लाई की जाती है. आज oxygen एक product है. toothpaste और shampoo की तरह. बड़ी-बड़ी companies इसे factories में manufacture करती है. oxygen के हर can पर एक price tag है. और जो ये price tag नहीं afford कर पाए, उनके रह सरकारी oxygen है. और उसकी quality के बारे में मैं अब क्या ही कहूँ. लेकिन असली profit है natural oxygen. जो इतनी रहर है कि government ने उस पर बैंड लगा रहा है. और इसे पाने के लिए लोग मरने मारने पे उतर है. अब हर शाम curfew लगा दिया जाते है. शूटर्ट साइट के orders होता है. आज 2067, oxygen is a trillion dollar industry. और अगर कुछ free है, तो सिर्फ. आगर कुछ आगर कुछ